नमस्कार, QUICK REVISION में हम लोग बात करने वाले हैं राजस्थान में राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर प्रोजेक्ट की। राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर प्रोजेक्ट को लेके हर एग्जाम में जहाँ पर भी वन्य जीव टॉपिक में लिखा हुआ है वहाँ से पूछने की संभावना रहती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में कि राष्ट्रीय उद्यान किसे कहते हैं, राष्ट्रीय उद्यान क्या होते हैं, राजस्थान में वर्तमान में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं और उनको लेके कैसे प्रश्न पूछे जाएँगे। तो देखिए, राष्ट्रीय उद्यान जो है यह स्वस्थानीय यानी कि इन सीटू संरक्षित क्षेत्र होते हैं जहाँ पर प्राकृतिक आवास में वन्य जीव रहते हैं या वन्य जीव भ्रमण करते हैं, विचरण करते हैं। अब हमारे सामने सबसे पहला प्रश्न यह है कि राष्ट्रीय उद्यान किसे कहते हैं। तो राष्ट्रीय उद्यान का तात्पर्य वे संरक्षित क्षेत्र जो किसी विशेष प्रजाति की शरण स्थली है उन्हें हम राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं। ये ध्यान रखना, यानी कि किसी भी विशेष प्रजाति की शरण स्थली है। जैसे उदाहरण के लिए हम लोग बात करें केवलादेव घना पक्षी विहार। केवलादेव घना पक्षी विहार जो है वह साइबेरियन सारस की शरण स्थली है। इसी तरह से मुकुंदरा हिल्स की बात करें तो गागरोनी तोतों के लिए प्रसिद्ध है। तो इसीलिए राष्ट्रीय उद्यान किसी विशेष प्रजाति की शरण स्थली होते हैं। अब बात करें भारत में, तो भारत में सबसे पहले राष्ट्रीय उद्यान की जो स्थापना की गई थी वह उत्तराखंड में की गई थी और जिम कार्बेट को भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। कब घोषित किया गया था? 1936 में घोषित किया गया था, जिसका वर्तमान में राम जो नामकरण किया गया है वह रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से हम लोग जानते हैं। लेकिन यदि हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में वर्तमान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं। कितने हैं? तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं। अब कौन-कौन से हैं और वहाँ से कैसे प्रश्न बनते हैं उन पर हम लोग बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान यहां सवाई माधोपुर में, कहां पर है? सवाई माधोपुर में। इसकी जो स्थापना है वह 1955 में की गई थी। कब की गई थी? 1955 में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब दिया गया? तो 1 नवंबर 1980 को इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया। और इसीलिए यह राजस्थान का पहला राष्ट्रीय उद्यान है और जो राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान है उनमें क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो राष्ट्रीय उद्यान है वह रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान की क्या विशेषता है तो देखना कि यहां पर विश्व बैंक, विश्व बैंक के सहयोग से उन्नीस सौ अंठानवे से वर्ष 2004 यानी कि 6 वर्ष के लिए एक परियोजना चलाई गई थी जिसका नाम था eco India development programme. Eco India programme या प्रोजेक्ट यहां चलाया गया था जो कि दो, उन्नीस सौ अंठानवे से शुरू हुआ था और 2004 में पूरा हुआ। अब इस राष्ट्रीय उद्यान में कौन-कौन से पर्यटन स्थल है, क्योंकि आपके Geography में यदि हम बात करें तो पर्यटन के प्रमुख केंद्र लिखे हुए हैं, तो उसमें यदि हम बात करें रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर में कौन-कौन से पर्यटन स्थल है, तो एक तो इसमें मिलेगा आपको रणथंभौर दुर्ग। और रणथंभौर दुर्ग के बारे में कहा जाता है कि सब दुर्ग तो नंगे हैं, एक दुर्ग बक जो है बस्तर बंद है, और वह बस्तर बंद दुर्ग कौन सा है, वह है, या बख्तर बंद दुर्ग कौन सा है, रणथंभौर दुर्ग है। और रणथंभौर दुर्ग जो कि एक वन दुर्ग की श्रेणी में आता है, जो चारों ओर से जंगल से घिरा हुआ है, वन दुर्ग की श्रेणी में आता है रणथंभौर दुर्ग। इसके बाद बात करें, इसी में ही जोगी महल और त्रिनेत्र गणेश मंदिर स्थित है। इसीलिए प्रश्न आता है कि राजस्थान में गणेश चतुर्थी का प्रसिद्ध मेला किस अभ्यारण्य में या राष्ट्रीय उद्यान में भरता है, तो वहां जो है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में भर-, भरता है गणेश चतुर्थी को। क्लियर। इसके अलावा इसमें पदन तालाब, मलिक तालाब, गिलोई सागर, राजबाग तालाब और लाभपुर झील जैसे कुछ प्रमुख पर्यटन स्थल है। अब इसमें से एक प्रश्न कॉलेज लेक्चरर और या स्कूल लेक्चरर में पूछा गया था कि जोगी महल जो है किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है, तो रणथंभौर में स्थित है। क्लियर हो गया। तो ये तो थी रणथंभौर की कहानी। इसके बाद दूसरा जो है वह है केवलादेव घना पक्षी विहार, जो कि भरतपुर में, कहां पर है, भरतपुर में। अब यदि बात करें इसकी स्थापना की गई थी 1956, 1956 में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब दिया गया, 27 अगस्त 1981। 27 अगस्त 1981 को इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया और यह राजस्थान का दूसरा राष्ट्रीय उद्यान है और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। तीन राष्ट्रीय उद्यान में रणथंभौर सबसे बड़ा है और केवलादेव सबसे छोटा है। और इसे हम पक्षियों का स्वर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? पक्षियों का स्वर्ग या पक्षियों की आश्रय स्थली कहते हैं। और यह जो है साइबेरियन सारस, साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है, जिन्हें हम सफेद सारस के रूप में जानते हैं। और इसीलिए भरतपुर जिले का जिला शुभंकर जो है वह सारस है। यह जो भरत केवलादेव घना पक्षी विहार है, यह राष्ट्रीय उद्यान के साथ साथ यह राजस्थान की पहली रामसर साइट भी है, यानी कि आर्द्र भूमि क्षेत्र में भी यह शामिल किया गया है। साथ ही यह मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में भी शामिल है, यह ध्यान रखना, रामसर साइट में भी शामिल है, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में भी यह शामिल है, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में भी शामिल है। इसके अलावा यह यूनेस्को की प्राकृतिक विश्व धरोहर में भी शामिल है, जिसे उन्नीस सौ पिचासी में इसे यूनेस्को की प्राकृतिक विश्व धरोहर में शामिल किया गया। और राजस्थान का एकमात्र प्राकृतिक स्थल जो कि यूनेस्को की प्राकृतिक विश्व धरोहर में शामिल है। इसके अलावा यह जो है स्वर्णिम पर्यटन की दृष्टि से स्वर्णिम त्रिभुज का भी भाग है। और यह जो है एनएच नेशनल हाईवे एनएच 21 पर स्थित है। और इस केवलादेव घना पक्षी विहार को जल आपूर्ति जो होती है वह अजान बांध से होती है। किससे होती है? अजान बांध से होती है। और अजान बांध कहां पर है? भरतपुर में, जो कि बाणगंगा और गंभीर नदियों पर बनाया गया है। तो ये थी केवलादेव घना पक्षी विहार को लेके जो प्रश्न हमें एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके बाद राजस्थान का तीसरा जो राष्ट्रीय उद्यान है वह है मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। तो बात करते हैं मुकुंदरा हिल्स की। मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान मुख्य रूप से तो कोटा में है। कहां पर है? कोटा में। लेकिन यह कोटा के साथ साथ कुछ भाग इसका झालावाड़, बूंदी और चित्तौड़गढ़ में। लेकिन जो हमारी प्रशासनिक वन रिपोर्ट है उसमें इसका उल्लेख जो दे रखा है वह कोटा और चित्तौड़गढ़ में। कहां पर है? कोटा और चित्तौड़गढ़। इसके अलावा इसका कुछ भाग बूंदी, और कुछ भाग यहां झालावाड़ में आता है। अब देखिए बात करें इसकी स्थापना, तो इसकी स्थापना जो है वह 1955 में की गई थी। कब की गई थी? 1955 में की गई थी और इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया 9 जनवरी 2012 को। 9 जनवरी 2012 को इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और यह राजस्थान का तीसरा और नवीनतम राष्ट्रीय उद्यान है, ये ध्यान रखना। इसके बाद इसकी विशेषता है कि यहां गागरोनी तोते, जिसे हम हीरामन तोता कहते हैं, उसके लिए यहां प्रसिद्ध है। और इसी जो है राष्ट्रीय उद्यान में अबली मीणी का महल, रावण महल और भीम चौरी प्रसिद्ध मंदिर स्थित है और यह तीनों ही कोटा जिले में। कहां पर है? कोटा में। और यहां जो राष्ट्रीय उद्यान है यह एनएच बावन, यहां राष्ट्रीय राजमार्ग एनएच बावन पर स्थित है। तो ये तो थे राजस्थान के तीन राष्ट्रीय उद्यान जिनको लेके प्रश्न बनते। इसके बाद अगला प्रश्न आता है, वह आता है टाइगर प्रोजेक्ट, बाघ परियोजना का। अब देखिए यदि हम बात करें बाघ परियोजना की, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि बाघ परियोजना की शुरुआत कब और किसके प्रयासों से की गई। तो आपने नाम सुना होगा टाइगर मैन ऑफ इंडिया, जिसे हम डॉक्टर कैलाश सांखला के नाम से या टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, जो हमारे राजस्थान जोधपुर के निवासी है। और जो tiger man of India doctor Kailash Sakhla, इन्हीं के प्रयासों से भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972, इसके तहत जो है भारत में टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी। कब हुई थी? 1 अप्रैल 1973। 1 अप्रैल 1973 को भारत में टाइगर प्रोजेक्ट बाघ परियोजना की शुरुआत हुई थी। और किसके प्रयासों से हुई थी? डॉक्टर कैलाश सांखला के प्रयासों से हुई थी। इसीलिए डॉक्टर कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से हम लोग जानते हैं। और भारत की पहली बाघ परियोजना जिम कार्बेट उत्तराखंड को घोषित की गई। ध्यान रखना, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान भी जिम कार्बेट उत्तराखंड था और भारत की पहली बाघ परियोजना भी जिम कार्बेट उत्तराखंड थी, जिसे वर्तमान में रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से या रामगंगा टाइगर रिजर्व के नाम से हम लोग जानते हैं। और इनके प्रयासों से भारत में बाघ परियोजना की शुरुआत हुई। और राजस्थान के संदर्भ में बात करें तो वर्तमान में राजस्थान में चार टाइगर प्रोजेक्ट है। कितने हैं? चार हैं। कौन कौन से हैं उन पर बात करते हैं। तो देखिए, राजस्थान में बाघ परियोजना की बात करें तो राजस्थान की सबसे पहली बाघ परियोजना, पहली बाघ परियोजना रणथंभौर टाइगर प्रोजेक्ट जो कि सवाई माधोपुर में, और इसे वर्ष 1973-74 में जो है टाइगर प्रोजेक्ट बनाया गया, यानी कि 1973 में इसे घोषित किया गया और यह 1974 से क्रियान्वित हो रही है। तो इसीलिए ध्यान रखना, यदि पूछा जाए कब घोषित की गई, 1973 में, और ये स्थापना कब की गई थी, 1974 में। इसीलिए हम दोनों वर्ष लिखते हैं 1973 और 74, जो कि राजस्थान की पहली बाघ परियोजना है। दूसरा सरिस्का टाइगर प्रोजेक्ट, यहां अलवर में है और यह राजस्थान की दूसरी बाघ परियोजना है, जिसे 1978-79 में टाइगर प्रोजेक्ट घोषित किया गया था या टाइगर प्रोजेक्ट यहां स्थापित किया गया था। राजस्थान की तीसरी बाघ परियोजना है मुकुंदरा हिल्स टाइगर प्रोजेक्ट, जो कि कोटा झालावाड़ में, और इसे 10 अप्रैल 2013 को राजस्थान की तीसरी बाघ परियोजना घोषित किया गया। और राजस्थान की चौथी या नवीनतम बाघ परियोजना की बात करें तो रामगढ़ विषधरी टाइगर प्रोजेक्ट, जो कि बूंदी जिले में, जिसे जून 2021 में राजस्थान की चौथी और भारत की बावनवीं बाघ परियोजना का दर्जा दिया गया। तो इस तरह से राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं और चार बाघ परियोजना है, जिसमें से नवीनतम बाघ परियोजना रामगढ़ विषधरी, जो कि भारत की बावनवीं बाघ परियोजना। तो ये था हमारा एक QUICK REVISION का छोटा सा टॉपिक, जिसमें हमने राजस्थान के राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर प्रोजेक्ट के संबंध में चर्चा की। तो ये था आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.